पहला प्रश्न क्या कहता है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, बेरोजगारी, गरीबी, उद्योग धंधों की कमी, अमीरी। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बेरोजगारी। अब आप कहोगे कि बेरोजगारी क्यों है, क्योंकि अगर देखिए जाति प्रथा अगर होता है कहीं भी तो आपको पता है कि जैसे कि अगर कोई डोम है, कोई दुसाध है, कोई चमार है, कोई ग्वार है, मतलब अलग-अलग, जैसे अगर कोई नीच जाति है, ठीक है, तो उसके सवर्ण समाज जो होते हैं उन पे क्या करते हैं, अत्याचार करते हैं, शोषण करते हैं। सवर्ण समाज का मतलब जो उच्च जाति के लोग होते हैं वो उसे सवर्ण समाज बोलते हैं, ठीक है। वो दलितों पर क्या करते हैं, अत्याचार करते हैं। लेकिन वही दलित अगर पढ़ लिख करके शिक्षित हो जाता है, अगर कहीं रोजगार कर लेता है, रुपया पैसा कमाने लगता है, तो उसका इज्जत होने लगता है, ठीक है। आप देखे होंगे गांव घर में, देखिए कि अगर जिसको रोजगार मिल चुका है, नौकरी मिल चुका है, चाहे वो किसी भी जात का हो, उसे समाज में हमेशा इज्जत दिया जाता है, उसके ऊपर जाति प्रथा लागू नहीं करता, यानी जाति भेदभाव लागू नहीं होता है। इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा बेरोजगारी, option A is the right answer. Okay, चलिए प्रश्न क्रमांक दो की ओर चलते हैं। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था, जिन्होंने ये संविधान लिखे हुए हैं, ठीक है। तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था ये पूछ रहा है आपसे, है ना। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, बीस अप्रैल अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में, और चौबीस अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, या अट्ठाईस अप्रैल अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में। इसका करेक्ट आंसर होगा भैया ऑप्शन ए, चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था इनका, ठीक है। प्रश्न क्रमांक तीन कहता है कि बुद्ध एंड his धम्मा के लेखक कौन है। बुद्ध एंड his धम्मा के लेखक कौन है ये पूछा जा रहा है। नलिन विलोचन शर्मा है, या गुणाकर मुले, या भीमराव अंबेडकर, या बिरजू महाराज। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी भीमराव अंबेडकर। आइए इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक चार। तो प्रश्न क्रमांक चार कहता है कि बीस के दांत शीर्षक पाठ की विधा है। ये पूछा जा रहा है जो बीस के दांत जो पाठ है इसके पूछ रहा है कि शीर्षक पाठ की विधा क्या है। और निबंध है, कहानी है, रेखा चित्र है या डायरी है। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर होगा भैया ये जो है वो कहानी है, विष के दांत। <coughs> ओके, चलिए प्रश्न क्रमांक हम पांच की ओर चलते हैं। पांच कहता है नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था, ये पूछा जा रहा है। सिमरिया में, या फिर बलिया में, या उनवान में, या पटना में। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो पटना में है, पटना में, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक हम छह की ओर चलते हैं। छह कहता है कि सेन साहब की कार की कीमत है, सेन साहब की कार की कीमत क्या है, साढ़े सात हजार, साढ़े आठ हजार, या साढ़े नौ हजार, या साढ़े सात लाख। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर है साढ़े साढ़े सात हजार। ओके, वाकई में साढ़े सात हजार की तो कोई कार आती नहीं है, लेकिन इनका जो कार है वो साढ़े सात हजार का था। तो सेन साहब की कार की कीमत क्या है, साढ़े सात हजार।
ओके, प्रश्न क्रमांक सात की ओर चलते हैं। सात कहता है कि किस गवर्नर जनरल के समय एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने से भरा घड़ा मिला था, ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन ए में है लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन बी में है लॉर्ड कैनिंग, और ऑप्शन सी में है वारेन हेस्टिंग्स, और ऑप्शन डी में है लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो ये इसका है चार ऑप्शन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, वारेन हेस्टिंग्स, हेस्टिंग्स है, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक आठ की ओर चलते हैं। आठ कहता है कि मैक्स मुलर का जन्म कब हुआ था? ये पूछा जा रहा है कि मैक्स मुलर का जन्म कब हुआ था। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं और चारों ऑप्शन में से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। I hope कि ये चारों ऑप्शन आप लोग क्या किए होंगे, पढ़ लिए होंगे। इसका करेक्ट आंसर होगा 1823 ईस्वी में। और यहाँ पे बता देना आप लोग कि आपका कितना सही हुआ कितना गलत हुआ, कमेंट करके हमें आप बता सकते हैं, या फिर आप ऑनलाइन टेस्ट जा करके दे सकते हैं, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और इसका पीडीएफ भी आपको Pankaj study centre dot com पे मिल जाएगा, वहां पे जा करके देख सकते हैं, ठीक है। प्रश्न क्रमांक नौ में चलते हैं। नौ कहता है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निर्लज अपराधी किसे कहा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहता है निर्लज अपराधी किसे कहा है? डकैत को या चोर को या हत्यारे को या नाखून को? इसका करेक्ट आंसर है नाखून को। हजारी प्रसाद द्विवेदी निर्लज अपराधी किसे कहा है? नाखून को कहा है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक दस चलते हैं। प्रश्न क्रमांक दस कहता है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1907 ईस्वी दुबे छपरा बलिया में, या फिर ऑप्शन बी में है 1916 आ, क्या है बदरघाट पटना, या फिर ऑप्शन सी में है 1935 अमरावती महाराष्ट्र, या डी में है 1925 नागरा बलिया। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना? देखिए इसका करेक्ट जो आंसर होगा भैया ऑप्शन ए होगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए में क्या दिया गया आप देख सकते हैं 1907 दुबे छपरा बलिया में, ठीक है। प्रश्न क्रमांक 11 की ओर चलते हैं। 11 कहता है कि बहादुर शीर्षक कहानी की निर्मला कौन थी? बहादुर शीर्षक कहानी की निर्मला कौन थी, यह पूछा जा रहा है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, लेखक की बहन, लेखक की पत्नी, लेखक के रिश्तेदार या लेखक की माँ। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा लेखक की पत्नी, करेक्ट। चलिए प्रश्न क्रमांक हम बारह चलते हैं, लेके लेते हैं। बहादुर को लेकर कौन आया था? लेखक का भाई आया था या लेखक का साला या लेखक की बहन या लेखक की चाची? <coughs> बताइए इसका चारों में से कौन इसका करेक्ट आंसर होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा लेखक का साला। लेखक का साला जो है वो बहादुर को लेकर के आया था। प्रश्न क्रमांक हम तेरह की ओर चलते हैं। तेरह कहता है कि बहादुर कहाँ का रहने वाला था? बिहार, उत्तर प्रदेश, नेपाल या भूटान? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा नेपाल।
बहादुर जो है भैया वो कहाँ का रहने वाला था? नेपाल का रहने वाला था। ठीक है, प्रश्न क्रमांक चौदह कहता है कि कहानी है, ऑप्शन ए नाखून क्यों बढ़ते हैं, बी में बहादुर, सी में नौबत खाने में इबादत और डी में है परंपरा का मूल्यांकन। करेक्ट, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना? तो कहानी है, ये पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन कहानी है, ये आपसे पूछा जा रहा है। <coughs> इसका सही आंसर है बहादुर। ठीक है, प्रश्न क्रमांक पंद्रह का था रामविलास शर्मा का जन्म कब हुआ था? 1910 ईस्वी में, या फिर यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन बी में है 1911 ईस्वी में, या 1912 ईस्वी में, या 1914 ईस्वी में। इसका करेक्ट आंसर होगा 1910 ईस्वी में रामविलास शर्मा का जन्म हुआ था। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत भैया। आइए अब हम चलते हैं, एक मिनट एक मिनट, नहीं नहीं, 1912 ईस्वी में हुआ था, हाँ 1912 ईस्वी में हुआ था रामविलास शर्मा का जन्म। ओके, ए नहीं होगा, सी होगा। ओके, चलिए अब हम प्रश्न क्रमांक 16 की ओर चलते हैं। 16 कहता है कि परंपरा का मूल्यांकन है, ये पूछा जा रहा है कि परंपरा का मूल्यांकन है, निबंध है, कहानी है, नाटक है, उपन्यास है। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो बताइए निबंध या कहानी या नाटक या उपन्यास है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा भैया वो हो जाएगा निबंध। क्या होगा? निबंध है। ठीक है, परंपरा का मूल्यांकन। प्रश्न क्रमांक सत्रह कहता है कि किसने सोवियत संघ पर आक्रमण किया? आक्रमण किया ये पूछा जा रहा है, महारानी विक्टोरिया, हिटलर ने या पुतिन ने या लेनिन ने? इसका करेक्ट आंसर होगा हिटलर ने। किसने किया? हिटलर ने किया। ओके, प्रश्न क्रमांक अठारह कहता है कि पंडित बिरजू महाराज किस घराने के वंशज थे? पंडित बिरजू महाराज किस घराने के वंशज थे ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए में बनारस घराने के, लखनऊ घराने के, डुमराव घराने के या जयपुर घराने के। इसका करेक्ट आंसर होगा लखनऊ घराने के। क्या होगा? लखनऊ घराने के। प्रश्न क्रमांक उन्नीस कहता है कि पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने की किस पीढ़ी के कलाकार हैं? देखिए क्वेश्चन से भी पता चल रहा है कि पंडित बिरजू महाराज जो है वो लखनऊ घराने के कलाकार थे, है ना, ये इससे भी पता चलता है। ठीक है, तो लखनऊ घराने के किस पीढ़ी के कलाकार हैं? छठी पीढ़ी, सातवीं पीढ़ी, नौवीं पीढ़ी या आठवीं पीढ़ी? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर सातवीं पीढ़ी। प्रश्न क्रमांक हम चलते हैं बीस की ओर, तो बीस कहता है ल मादा मोजेल द आविन्यो किसकी कृति है? लियोनार्डो द विंची की या पिकासो की या रविंद्रनाथ टैगोर की या फिर एक मिनट, या फिर विंस्टेंट क्या है, विंस्टेंट विंसेंट वैन वैन गो की, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा पिकासो की। ठीक है, प्रश्न क्रमांक इक्कीस कहता है कि लेखक अविन्यो क्या साथ लेकर गए थे? लेखक अविन्यो जो है वो क्या साथ लेकर के गए थे? कुर्सी, पुस्तक, टाइपराइटर और टेप्स या मेज या डंडा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा बी, यानी पुस्तक, टाइपराइटर और टेप्स लेकर के गए थे लेखक अविन्यो। ठीक है, आविन्यो है, ओके। प्रश्न क्रमांक 22 कहता है कि लेखक के पिता ने कितनी मछलियां खरीदी? लेखक के पिता ने कितनी मछलियां खरीदी? एक या दो या तीन या चार? इसका करेक्ट आंसर होगा तीन। लेखक के जो पिता हैं वो तीन मछलियां खरीदी थी। ठीक है, तो 22 का होगा यहाँ पे ऑप्शन सी। प्रश्न क्रमांक हम तेईस की ओर चलते हैं। तेईस कहता है कि मछली शीर्षक कहानी के रचयिता है। अब मछली शीर्षक कहानी के रचयिता कौन है? विनोद कुमार शुक्ल है या रामविलास शर्मा या अशोक वाजपेयी या नलिन लोचन शर्मा? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना? देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा भैया वो है विनोद कुमार शुक्ल, मछली शीर्षक कहानी। देखिए देखिए पाठ और लेखक का नाम तो यार मैंने ट्रिक से बताया हुआ है, है ना। आप लोग सर्च करना कि पाठ और लेखक का नाम ट्रिक से बाय पंकज सर, तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, गद्य खंड, काव्य खंड, इन सभी को हम बना चुके हैं। <coughs> ओके, तो इसका विनोद कुमार शुक्ल होगा। जैसे मछली है तो विनोद कुमार शुक्ल, देखिए अगर कोई लड़का है मान लो, देखिए महाराष्ट्र में जो होता है ना वो सूखा हुआ मछली खाता है, तो किसी का मन हो अरे मछली, अच्छा मेरे को ना सुखल मछली खाने का मन करता है, और सुखल को रिलेट कर देना शुक्ल से, और शुक्ल किस में आता है? विनोद कुमार शुक्ल, है ना, विनोद कुमार में शुक्ल लगता है, इसलिए विनोद कुमार शुक्ल मछली, तो सुखल मछली खाएंगे, है ना, सूखा हुआ मछली खाया जाता है, आ, क्या बोलते हैं महाराष्ट्र में खाता है लोग सब। ठीक है, इसका ऑप्शन ए होगा। प्रश्न क्रमांक 24 कहता है कि इबादत का अर्थ है उपासना या इठलाना, ईंट या ईंख। देखिए इबादत का अर्थ होता है उपासना, ठीक है, ये मुस्लिम लैंग्वेज है, ठीक है, उर्दू लैंग्वेज कह सकते हो इसको। इबादत का अर्थ होता है उपासना। ओके, तो 24 का हो जाएगा ए। आइए अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक 25 की ओर। 25 कहता है कि बिस्मिल्लाह खां का जन्म का संबंध है, बिस्मिल्लाह खां का संबंध किससे? बांसुरी से या हारमोनिया से या फिर तबला से या सहनाई से? सहनाई से होगा। ठीक है, बिस्मिल्लाह खां का संबंध किससे है? तो सहनाई से है। ठीक है, ओके, समझ गए ना। चलिए तो यहाँ पे 25 का ऑप्शन जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा। चलिए प्रश्न क्रमांक 26 लेते हैं। 26 कहता है कि किनके जन्म दिवस को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है? किनके जन्म दिवस को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो महात्मा गांधी या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या जवाहरलाल नेहरू या बाल गंगाधर तिलक। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, महात्मा गांधी के जन्म के रूप में ही अहिंसा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो आपने ये समझ लिया। अब प्रश्न क्रमांक चलते हैं 27 की ओर। 27 कहता है कि महात्मा गांधी के पिता का नाम क्या था? करमचंद गांधी या धर्मचंद गांधी या जयशंकर गांधी या विधाशंकर गांधी। इसका करेक्ट आंसर होगा करमचंद गांधी। ठीक है, आपने समझ लिया।
ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। प्रश्न क्रमांक 28 कहता है कि आशा दीवार किस कवि की रचना है? आशा दीवार किस कवि की रचना है? रसखान का या फिर कुंवर नारायण का या रामधारी सिंह दिनकर या गुरु नानक का? बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा गुरु नानक का। आशा दीवार जो है किस कवि की रचना है? तो गुरु नानक का है, ठीक है, आपने ये समझ लिया। ओके, चलिए अब हम क्या करते हैं, प्रश्न क्रमांक 29 की ओर चलते हैं। 29 कहता है कि गुरु नानक की पत्नी का नाम था, गुरु नानक की पत्नी का क्या नाम था? सुलक्षणी या सुलोचना या सरला या सुलोचनी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा भैया सुलक्षणी। सुलक्षणी में ये न नहीं होगा, टवर्गी न होगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। ऐसा वाला जो न होता है टवर्गी न, ये न होगा, ठीक है, टवर्गी न। ओके, तो आपने समझ लिया सुलक्षणी, ऑप्शन ए इधर राइट आंसर। प्रश्न क्रमांक 30 कहता है कि रसखान, रसखान ने प्रेम वाटिका की रचना कब की थी? रसखान ने प्रेम वाटिका वाटिका की रचना कब की थी, ये पूछा जा रहा है ना। तो भैया इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, अब इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना। तो ये चारों ऑप्शन जो है वो आप लोग पढ़ लीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो 1610 होगा, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक इकतीस की ओर चलते हैं। इकतीस कहता है कि सवैया एवं छंद के सिद्ध कवि थे। सवैया एवं छंद के सिद्ध कवि कौन थे? रसखान या अनामिका या प्रेमघन या जीवनानंद दास? बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए इकतीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए रसखान, ठीक है। सवैया एवं छंद के सिद्ध कवि कौन थे? रसखान थे। प्रश्न क्रमांक बत्तीस की ओर चलते हैं। घनानंद किनके सैनिकों द्वारा मारे गए थे? मोहम्मद गोरी, नादिर शाह, औरंगजेब या मोहम्मद शाह रंगीला, ठीक है। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा कि घनानंद किनके सैनिक द्वारा मारे गए थे, बताइए। तो बत्तीस का जो करेक्ट आंसर होगा भैया ऑप्शन बी, ऑप्शन बी है नादिर शाह के द्वारा। प्रश्न क्रमांक तैंतीस चलते हैं, तैंतीस लेते हैं। घनानंद किस मुगल बादशाह के यहाँ मीर मुंशी का काम करते थे, ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए में जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब या मोहम्मद शाह रंगीले। तो इसका करेक्ट आंसर होगा भैया मोहम्मद शाह रंगीले, ठीक है, मोहम्मद शाह रंगीले राइट आंसर। प्रश्न क्रमांक चौंतीस कहता है कि भारत सौभाग्य किनका प्रसिद्ध नाटक है? कुंवर नारायण का, प्रेमघन का या अनामिका का या जीवनानंद दास का? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा भैया प्रेमघन का, ठीक है। भारत सौभाग्य किनका प्रसिद्ध नाटक है? तो प्रेमघन का, ठीक है। प्रश्न क्रमांक पैंतीस कहता है कि भारत माँ के श्रेष्ठ मुख की तुलना कवि ने किससे की है? सूर्य से या कंचन से या पुष्प से या छायायुक्त चंद्र से, है ना। तो बताइए पैंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? पैंतीस का करेक्ट आंसर छायायुक्त चंद्र से तुलना की है। प्रश्न क्रमांक छत्तीस कहता है कि स्वर्ण किस कवि की रचना है? स्वर्ण जो है वो किस कवि की रचना है? कुंवर नारायण का या रामधारी सिंह दिनकर का या सुमित्रा नंदन पंत का या गुरु नानक का, है ना? तो छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? छत्तीस का करेक्ट आंसर होगा सुमित्रा नंदन पंत। प्रश्न क्रमांक सैंतीस लेते हैं। सैंतीस कहता है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म डैश जिले में हुआ। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म डैश जिले में हुआ। किस जिले में हुआ था? जमुई में, मुजफ्फरपुर में या बेगूसराय या सीतामढ़ी में? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर होगा बेगूसराय। बेगूसराय में रामधारी सिंह दिनकर जी का जन्म हुआ था। प्रश्न क्रमांक अड़तीस कहता है मिट्टी की अबोध मूर्तें कौन है? नेता है, जनता है, अधिकारी या मंत्री है? मिट्टी की अबोध मूर्तें तो भैया जनता ही है, ठीक है। नेता लोग तो मजा लेते हैं, ठीक है, आ, जनता, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है। तो मिट्टी की अबोध मूर्तें जनता होगा, ऑप्शन बी। उनचालीस कहता है कि उगते सूरज का देश किसे कहा जाता है? जापान को, नेपाल को या भूटान को या ईरान को? उगते सूरज का देश जापान को कहा जाता है। और डूबते सूरज का देश किसे कहते हैं? ब्रिटेन को कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ चालीस हो गया, उनचालीस हो गया। चालीस कहता है एक वृक्ष की हत्या के कवि कौन है? इस सबको तो ट्रिक से याद करा दिए थे, कुंवर नारायण या वीरेंद्र डंगवाल या अनामिका। इसको ट्रिक से याद करो। जैसे एक वृक्ष की हत्या, तो एक वृक्ष की हत्या है तो जैसे कि मान लो कि कृष्ण भगवान को तो जानते हैं और कृष्ण भगवान को नारायण ही कहते हैं, है कि नहीं? और जो जब कृष्ण भगवान जन्म लिए थे तो उनकी माँ जो है उसे ओखली में बांध दिया था, और ओखली में बांध दिया था तो उस ओखली की सहारा से वृक्ष की हत्या कर दी थी, यानी ओखली से फंसा करके वृक्ष को गिरा दिया था, ठीक है। और गिराने के बाद मतलब उसकी हत्या कर दी थी। तो हत्या करने वाले कौन? कृष्ण भगवान था, और कृष्ण का दूसरा नाम वही नारायण। तो नारायण से आपको पता चला चल गया होगा कि कुंवर नारायण इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो एक वृक्ष की हत्या, इसका राइट आंसर क्या होगा? Kunwar Narayan, option A the right answer, ठीक है। प्रश्न क्रमांक इकतालीस कहता है कि हमारी नींद कविता कहाँ से ली गई है? हमारी नींद कविता कहाँ से ली गई है? ऑप्शन ए में है इस दुनिया से, या पहल पुस्तिका से, या दुष्चक्र से, या फिर आशा दीवार से, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? हमारी नींद कविता किससे ली गई थी? इसका करेक्ट आंसर होगा भैया दुष्चक्र में अस्त्र शस्त्र से, ठीक है, यानी option C the right answer. प्रश्न क्रमांक बयालीस कहता है कि अक्षर ज्ञान कविता में किस मनोवैज्ञानिक का आधार लिया गया है? इसका ए है किशोर मनोवै मनोविज्ञान, और बी है स्त्री मनोविज्ञान, सी है बाल मनोविज्ञान, और डी है शिशु मनोविज्ञान, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बयालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा भैया बयालीस का होगा ऑप्शन सी बाल मनोविज्ञान, ठीक है। प्रश्न क्रमांक तैतालीस की ओर चलते हैं। तैतालीस कहता है कि मेरे बिना प्रभु, मेरे बिना तुम प्रभु किस भाषा से अनुदित है? मेरे बिना तुम प्रभु किस भाषा से अनुदित है? अंग्रेजी से या जर्मन से या रूसी से या फ्रांसीसी से? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो रूसी से होगा, है ना। तो तैतालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? नहीं नहीं, रूसी नहीं होगा, जर्मन से होगा।
तैतालीस का correct answer option B German से होगा, ठीक है। मेरे बिना तुम प्रभु किस भाषा से अनुदित है? तो जर्मन से। प्रश्न क्रमांक चौवालीस की ओर चलते हैं। चौवालीस कहता है कि रूसी शब्द का विशेषण है। रूसी शब्द का विशेषण क्या है? ऑप्शन ए में है रुचिकर, रुचिक या रुचि या रुचना। रूसी शब्द का विशेषण है रुचिकर, option A the right answer. प्रश्न क्रमांक 45 की ओर चलते हैं। 45 कहता है कि मैं अलमारी से पुस्तक निकाला हूँ, वाक्य में से डैश कारक है, संप्रदान, आपादान, कारण या संबंध, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? आपादान is the right answer option B. प्रश्न क्रमांक 46 कहता है कि खेत शब्द है विदेशद, तद्भव, देशद या तत्सम, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये विदेशद, नहीं तद्भव होगा, ठीक है। खेत शब्द है तद्भव से, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक हम चलते हैं सैंतालीस की ओर। सैंतालीस कहता है कि लिखाई में कौन सा पढ़ते हैं? लिखाई में कौन सा पढ़ते हैं? ई है, आई है, खाई है या आई है, है ना। तो बताइए सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? आई है, लिखाई, लिख जो रहा है <coughs> लिखाई, आई होगा, ठीक है, अंत में आता है। महिला का पर्यायवाची शब्द है सविता, नारी, अंशुमाली और निर्धि, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा नारी। महिला को ही तो नारी कहते हैं। पर्यायवाची शब्द में क्या होता है? एक नाम के अनेक नाम बताना होता है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक उनचास कहता है कि चोर शब्द का विलोम है निर्दोष, अच्छा, गुणवान या फिर साधु। इसका करेक्ट आंसर होगा चोर का साधु होता है, ठीक है। प्रश्न क्रमांक पचास कहता है कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा लोकोक्ति का क्या अर्थ है? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो पीछा ना छोड़ना या हानि पहुंचाना या काम न जानना और बहाना बनाना या मूर्ख व्यक्ति। देखिए नाच ना जाने तो आंगन टेढ़ा, ये तो काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है, है ना, ये लोकोक्ति। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा काम ना जानना और बहाना बनाना, ठीक है। पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो Pankaj study centre dot com पे जाए, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और उसमें आपको पता है कि आंसर की भी मैंने इसमें ऐड कर दिया, तो आप लोग देख सकते हो, ठीक है। I hope कि आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना एंड दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों।